Bikebot scam, Sanjay Bhati के भाई सचिन, पवन और करणपाल से गहन पूछताछ, खुले कई राज। हेलो फ्रेंड, नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस टी न्यूज़ टीवी। जैसे कि आप जानते हैं कि हम सभी चिटफंड कंपनियों की न्यूज़ अक्सर आपके लिए लेकर आते हैं। तो दोस्तों, आज जो बड़ी खबर हम आपके लिए लेकर आए हैं bikebot स्कैम से रिलेटेड है। पूरी खबर सुनाने से पहले आपसे हमारा अनुरोध है कि आप चैनल पर बने रहें ताकि आपको पता चल सके कि आज bikebot की बड़ी खबर क्या है। खबर मेरठ से है। जे एन एन करीब पैंतीस सौ करोड़ रुपए का bikebot घोटाले के वर्गित इग्नोटिव प्राइवेट लिमिटेड निदेशक संजय भाटी के बाद सचिन, पवन और करण पाल ही अहम भूमिका निभा रहे थे। संजय भाटी की हर मीटिंग में तीनों को शामिल किया जाता था। उसके रायशुमारी करने के बाद ही कंपनी में निर्णय लिया जाता था। ईओडब्ल्यू की टीम मानी जा रही है कि सबसे मोटी रकम उक्त दिनों ने ही ठिकाने लगाई है, यानी कि वो रकम इन तीनों ने ही ठिकाने लगाई है। तीनों के परिवार और रिश्तेदारों के खातों की भी बैंक डिटेल मांगी गई है। जिस जिन खातों में डिटेल आई है उसमें से मोटी रकम कई कंपनियों को दी गई, जिन्हें ईओडब्ल्यू की तरफ से नोटिस देकर जवाब मांगा गया है। तीन से पूछताछ से खुले राज। बुधवार को उत्तर प्रदेश पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा ईओडब्ल्यू ने एसटीएफ के साथ मिलकर निदेशक संजय भाटी के भाई सचिन भाटी और पवन भाटी तथा कंपनी के निदेशक करणपाल सिंह को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। ईओडब्ल्यू की टीम ने तीनों आरोपियों को सघन पूछताछ की, साथ ही डेढ़ साल तक कहां रहे इसकी पूरी लोकेशन भी ली जा रही है। हालांकि तीनों का कहना है कि दिल्ली में हरियाणा बॉर्डर में एक फ्लैट में रह रहे थे, वहीं से अक्सर घर पर भी आना जाना रहता था। रिश्तेदारों के संपत्ति पर नज़र। एएसपी राय सुरेश यादव का कहना है कि करणपाल की बुलंदशहर में बारह बीघा ज़मीन सामने आई है। माना जा रहा है कि मेरठ के आउट एरिया में भी करणपाल की काफ़ी संपत्ति खरीदी है। यह संपत्ति करणपाल के नाम है या उसके परिवार और रिश्तेदारों के नाम कर दिया है। सभी के खातों में बैंक डिटेल मांगी गई है। साथ ही सचिन भाटी और पवन भाटी को भी अतीत खंगाला जा रहा है। संपत्ति की कर रही पड़ताल। संजय भाटी के बाद दोनों की कंपनी की बागडोर संभालते थे। माना जा रहा है कि उन्होंने भी मोटी रकम अन्य संपत्तियां खरीदी खरीद लगाई है। ईओडब्ल्यू की टीम संपत्ति की भी पड़ताल की जा रही है। एएसपी राम सुरेश यादव ने कहा कि आरोपी पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जा रही है। लोनी ही नहीं, आसपास के दूसरे राज्यों में भी दोनों की संपत्ति पड़ी हुई है। सचिन, पवन और करनाल की संपत्ति को पड़ताल करने की कार्रवाई कराई जाएगी।
वाहनों की पड़ताल पर काम कर रही है टीम। bikebot के प्रयोग में किए वाहनों को भी सीज करने की तैयारी की जा रही है, जिस पर भी bikebot की बाइक मिली है उसमें बरामदगी को एक टीम काम कर रही है। साथ ही उसकी विवेचना भी नोएडा के एक थाने में कराई जा रही है। एएसपी राम सुरेश यादव ने बताया कि सचिन पवन करनाल भी फॉर्च्यूनर में कम कदम नहीं रखते थे। उसने सभी गाड़ियों की डिटेल मांगी गई है ताकि ईओडब्ल्यू की टीम उन पर कार्रवाई कर सके। मेरठ में सफाई गई मर्सिडीज के बारे में भी ईओडब्ल्यू को जानकारी मिली है, जो कहीं पर सुरक्षित स्थान पर खड़ा कर दिया है। उनका अभी संचालन तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो दोस्तों, ये थी bikebot से रिलेटेड एक ऐसी न्यूज़ हमारे पास अभी अभी 10 सितंबर यानी कि कल की ये बड़ी लेटेस्ट न्यूज़ है जो हमारे पास आई है। आपको ये न्यूज़ पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक।